The best gaming laptop, सही पढ़ा आपने टाइटल में। अकॉर्डिंग टू मी भाई ये सच में बेस्ट gaming laptop है, क्योंकि जिस प्राइस रेंज में आता है और जैसी ये परफॉर्मेंस डिलीवर करता है और जैसे इसके फीचर्स हैं, और कोई ब्रांड प्रोवाइड नहीं कर रहा। और अभी तक जितने लैपटॉप मैं रिव्यू कर चुका हूं उसमें से सबसे बढ़िया लैपटॉप ये मुझे लगा है। और ये मुझे क्या सुनने में आ रहा है कि Legion five Pro का रिव्यूज तो बहुत देख लिए, पर आपका देखना है यार। देखो दिल से माफी चाहूंगा, थोड़ा सा लेट हो गया, बट लेके आया हूं। और थर्टी सिक्सटी के रिव्यू देखे तुमने सारे, ये थर्टी सेवेंटी का है। इससे तुम्हारा कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा कि थर्टी सेवेंटी तक बजट पुश करना है या थर्टी सिक्सटी में भी आपका काम चल जाएगा, तो तुम्हारा भाई फुल एकदम कंफ्यूजन क्लियर कर देगा। और ये थर्टी सेवेंटी वाला ऑफिशियल वेबसाइट पे लिस्टेड है, शायद इंडिया में भी लॉन्च नहीं हुआ, नेक्स्ट मंथ हो जाएगा अक्टूबर में। बाकी तो लेनोवो वालों के हाथ में, हम कुछ नहीं कर सकते। खोल ले फिर डब्बा, डब्बे बिल्कुल नजर मत मारो, ये बहुत दूर से आया हमारे पास, क्योंकि थर्टी सेवेंटी इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ, ये फॉरन वाला वेरियंट है, तो डब्बे बहुत गंदे आए हमारे पास। मतलब पैकिंग देख रहे हो आप, कितनी खतरनाक तरीके की पैकिंग करके दी है, फुल सामान सामान घुसा दिए इसके अंदर। लेनोवो पुस्तक भंडार से थोड़ी सी पुस्तकें, और ये हमारा सुंदर सा लैपटॉप, इस पर पुराना लीजन वाला लोगो वापस आ गया हमारा, एक पावर कॉर्ड और एक तीन सौ वॉट का पावर अडाप्टर। अब फिर तुम मुझे कहते हो कि ऐसी ऐसी चीजें देख के तुझे मारने का ख्याल क्यों आता है। अब इसका साइज देखो, ये किसी के सर में मार दिया वो जिंदा बचेगा, ईंट से भी ज्यादा भारी है। और इतना बड़ा अडाप्टर होने का रीजन भी यही है क्योंकि इसमें जो जीपीयू की वॉटेज है वो वन फोर्टी what का जीपीयू है, फिर तुम्हारा सीपीयू भी है, फिर तुम्हारा मदरबोर्ड भी है, तो बहुत पावर चाहिए लैपटॉप को। और थर्टी सिक्सटी वाला वेरिएंट बाय करोगे उसके साथ भी ये ईंट मिलेगी आपको। तो इसकी सुंदरता में बढ़ने से पहले आपको स्पेसिफिकेशन बताता हूं इसकी। Ryzen seven fifty eight hundred H आपको प्रोसेसर मिलेगा जो एट कोर सिक्सटीन थ्रेड्स वाला है। R T X thirty seventy वाला वेरिएंट है हमारे पास, जिसकी वन फोर्टी what की मैक्सिमम टी जी पी है, वन टी बी की P C I S S D है इसके अंदर, सिक्सटीन जी बी रैम है thirty two hundred megahertz clock speed वाली, और डुअल चैनल रैम है, मतलब दोनों स्लॉट्स ऑक्यूपाइड है। अगर फ्यूचर में अपग्रेड करोगे तो आपको दोनों ही निकालनी पड़ेगी थर्टी टू में करने के लिए, क्योंकि डुअल चैनल में सेम फ्रीक्वेंसी की सेम रैम लगा के अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है, तो समझ रहे हो ना। वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट वन और M S Office home and student life time के लिए आपको इसके अंदर मिलता है। वैसे तो मैं आपको अपने मुंह से बताता हूं, थर्टी सिक्सटी में और थर्टी सेवेंटी में फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट का डिफरेंस है, जो हमारे गेम टू गेम वेरी करता है, क्योंकि थर्टी सिक्सटी हमारा छह जीबी वाला है और thirty seventy eight G B वाला है, तो जो गेम ज्यादा वी रैम डिमांड करते हैं तो वहां पे आपको बेनिफिट मिलेगा थर्टी सेवेंटी का, वरना गेमिंग में इतनी परफॉर्मेंस का डिफरेंस नहीं है। और अगर डिटेल्ड वीडियो देखनी है तो हमारे जैरेड भैया ने इसी टॉपिक पे अभी रिसेंटली वीडियो बनाई है, मैं उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आपको फर्क पता चल जाएगा कि थर्टी सेवेंटी के लिए पैसे भरने चाहिए नहीं भरने चाहिए। मैं कंक्लूजन में क्या बताऊंगा अभी बता दूं, मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है, क्योंकि जो इसमें थर्टी सिक्सटी आता है वो वन थर्टी what वाला आता है, मतलब मैक्सड आउट थर्टी सिक्सटी है। थर्टी सिक्सटी वाले जो वेरिएंट आपके नाइनटी नाइनटी फाइव what से शुरू हो जाते हैं, वन थर्टी मैक्सिमम है, इसके अंदर मैक्सिमम वाला मिलेगा, फुल कैपेबिलिटी। अब जरा बार बार नजर मार लेते हैं। टॉप लिड इसके अंदर आपको मेटल की मिलती है, ऊपर लीजन का पुराने वाला लोगो है जो पहले आता था, और ये लोगो ग्लो करता है, ग्लो करके भाई बहुत ही प्यारी लुक देता है। और दो यहाँ पे लाइंस बनी है तो बढ़िया गेमिंग वाली लुक दे देगा ये आपको। और यहाँ पे अगर हम पीछे देखते हैं तो दो एयर एग्जॉस्ट वेंट है, सारे के सारे पोर्ट्स इसके पीछे दिए हैं, पोर्ट्स के ऊपर इनके हाईलाइट्स भी दिए हैं कि कौन सा पोर्ट किस चीज का है। और यहाँ पे लेनोवो की ब्रांडिंग मिल जाती है। और जब इतना भारी लैपटॉप है तो एक हाथ से क्यों नहीं खुलेगा, जब सारा का सारा भार तो उसके नीचे ही है। और जो इंटीरियर है लैपटॉप का वो फुल प्लास्टिक बिल्ड में है और इतनी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है। मैं सच बता रहा हूँ, लीजन की क्वालिटी ट्वेंटी ट्वेंटी में भी बहुत तगड़ी थी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी बहुत तगड़ी है, और दो हज़ार उन्नीस का पता नहीं क्योंकि मैंने रिव्यू ही नहीं करे, मेरा चैनल ही दो हज़ार बीस में खुला था। और अगर टॉप लिड फ्लेक्स पे नजर मारते हैं तो बहुत मिनिमल सा टॉप लिड फ्लेक्स मिलता है, जैसे कि बिल्ड क्वालिटी अच्छी है तो ऑब्वियस सी बात है फ्लेक्स वगैरह है नहीं इसके अंदर।
और इंटीरियर का अगर कीबोर्ड फ्लेक्स देखते हैं तो भाई है ही नहीं, मतलब सच में ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और हिंजेस मुझे इसके बहुत स्टेबल लगे और टच करने पे वॉबल भी नहीं करता ये। और पीछे से नजर मारते हो तो पूरा ही खुला खुला माहौल है। और जैसे कि लीजन फेमस है अपनी कूलिंग के नाम पे, पीछे आपको इंटेक के लिए वेंट्स मिलते हैं, साइड में आपको एग्जॉस्ट वेंट मिलते हैं दोनों तरफ, और पीछे भी दो एग्जॉस्ट वेंट मिलते हैं। तो उसके हिसाब से कूलिंग कैसे रहने वाली है वो आपको गेमिंग सेक्शन में पता लग ही जाएगा। फिर भी मैं एक बार बताता हूँ, ज्यादा टी जी पी वाला जी पी यू है, ज्यादा पावर ड्रॉ करेगा। जो सी पी यू है वो भी Ryzen seven है, वो भी ज्यादा पावर ड्रॉ करेगा, तो ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर ज्यादा जाएंगे जाएंगे। ये Asus R O G Strix G fifteen वाली वीडियो में बताया था मैंने, जिसके अंदर Ryzen nine और थर्टी सेवेंटी था, उसमें भी टेम्परेचर भयंकर तरीके से जा रहे थे। बट इन लैपटॉप का थर्मल मैनेजमेंट इतना बढ़िया है, ज्यादा टेम्परेचर जाने पे भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आंख बंद करके आप परचेज कर सकते हो। जी फिफ्टीन के लिए भी मैंने यही कहा था। उसके बाद आता है इस लैपटॉप का की हाईलाइट जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आया, वो है इसकी डिस्प्ले। टू के डिस्प्ले आपको इसके अंदर मिलती है सिक्सटीन इंचेस की, सिक्सटीन is to ten का रेशियो आपको मिलता है और I P S panel है। वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, फाइव हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है, hundred percent S R G B है, डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट मिलता है, फ्री सिंक का भी सपोर्ट मिलता है, जी सिंक का भी सपोर्ट मिलता है, और VESA display H D R four hundred का भी सर्टिफिकेशन आपको इसके अंदर मिलता है। स्पेसिफिकेशन की भरमार दी है डिस्प्ले के अंदर। अब चलो ये तो ऑन पेपर वाली बात होगी, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ डिस्प्ले को लेके। आज तक ऐसी डिस्प्ले नहीं देखी मैंने लैपटॉप की, इतनी ब्राइट है, ऑब्वियस सी बात है फाइव हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है, और इसका वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज भाई बिल्कुल गेमिंग मॉनिटर जैसा फील होता है। और कलर्स इतने प्यारे हैं, जब hundred percent S R G मिल रही है, गेमिंग में, कंटेंट क्रिएशन में, मल्टीमीडिया में, किसी भी चीज में इतना ही बढ़िया एक्सपीरियंस देती है इसका डिस्प्ले। मैं सच बता रहा हूं, एक नंबर। शुरू में लोगों को बहुत ज्यादा शिकायत थी legion five pro महंगा है, बहुत महंगे प्राइस पे निकाला है। भाई महंगे प्राइस पे जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, इसकी जो डिस्प्ले है, इसकी जो परफॉर्मेंस है, वो जस्टिफाइड है। मैं सच बता रहा हूँ, और कोई ब्रांड ने अभी तक दी नहीं है मेरे हिसाब से, मैं जितने लैपटॉप टेस्ट कर चुका हूं। कोई आएगा फ्यूचर में तो बता दूंगा लीजन से बेटर है, अब तक नहीं है। यूजुअली ज्यादातर लैपटॉप में इधर उधर छेद होते हैं, इसमें सब तरफ छेद ही छेद है भाई साहब, मतलब तीन तरफ। लेफ्ट साइड में आपको एयर एग्जॉस्ट वेंट मिलता है, U S B three point two type C gen one का पोर्ट मिलेगा, टाइप सी के साथ आपको डिस्प्ले आउटपुट का भी सपोर्ट मिलता है, हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा। फिर राइट साइड में आपको air exhaust vent, U S B three point two का टाइप ए जेन वन वाला पोर्ट और एक वेबकैम शटर भी आपको मिल जाता है। पिछले वाले लीजन में आपको शटर वेबकैम के ऊपर मिलता था, इसके अंदर साइड में, तो प्राइवेसी की कोई दिक्कत नहीं है। कभी ना यूज कर रहे हो शटर लगा दो, हैक वैक हो गया तो क्या फायदा, तुम्हारी जिंदगी इधर उधर पहुंच जाएगी। और पीछे आपको R J forty five LAN port मिलेगा, U S B three point two का टाइप सी का जेन वन वाला एक और पोर्ट है जिसके अंदर आपको डिस्प्ले आउटपुट भी मिलता है, पावर डिलीवरी भी मिलेगी। दो U S B three point two के टाइप ए वाले जेन वन वाले पोर्ट मिलते हैं, एक H D M I two point one वाला पोर्ट मिलेगा और एक पावर इनपुट वाला पोर्ट मिलेगा। मतलब एक भी पोर्ट की कमी नहीं छोड़ी, एक की छोड़ी है जो full size S D card slot होना चाहिए था, क्योंकि टू के डिस्प्ले वाला लैपटॉप है, hundred percent S R G B, मतलब मेरे जैसे क्रिएटर लोग भी ले सकते हैं इसको, तो full size S D card slot लगा देते, जब इतने छेद खोल लेते तो एक और खोल देते।
Lenovo video देखोगे तो तुम्हारे लिए सजेशन है, ये तुम्हें मानना पड़ेगा। उसके बाद आ जाता है इसके कीबोर्ड पे। इसके अंदर आपको फुल साइज का कीबोर्ड मिलेगा। मुझे लीजन से ज्यादा अभी तक किसी कीबोर्ड ने इंप्रेस नहीं किया जितना इसके कीबोर्ड ने इंप्रेस किया है। फिर चाहे ट्वेंटी ट्वेंटी वाला वेरिएंट हो चाहे ये वाला हो, कीबोर्ड की क्वालिटी एकदम झकास। और जो इंडियन वेरिएंट है उसके अंदर आर जी बी कीबोर्ड आता है। मेरे पास जो लैपटॉप आया इसमें सिंगल कलर वाला कीबोर्ड है, जो व्हाइट लाइट वाला कीबोर्ड है जो पिछले साल आया था। बट जो आप अमेजोन पे परचेज करोगे उसके अंदर आपको आर जी बी वाला मिलेगा। और आर जी बी कैसे दिखते हैं आप दूसरे चैनल्स पे रिव्यूज वगैरह देख लो, आ, मेरी किस्मत खराब है। और ट्रैक पैड का साइज काफी बड़ा है, ट्रैक पैड यूज करने में कोई दिक्कत नहीं हुई। वही जैसा कि लैपटॉप का ट्रैक पैड यूज करने में लगता है वैसा ही है।
ये है इसका वेबकैम टेस्ट और साथ ही साथ माइक का भी टेस्ट। और ये क्वालिटी है, मुझे पर्सनली भाई क्वालिटी बहुत पसंद आई इसके वेबकैम की। मुझे बहुत कम लैपटॉप की वेबकैम की क्वालिटी पसंद आती है, फिर मैं तुम्हें बोल देता हूँ कि बता दो कैसी लगी कैसी नहीं। क्या बताओगे, मुझे अच्छी लग रही जब।
साथ साथ स्पीकर टेस्ट भी कर लेते हैं। डेसिबल से तो आपको पता चल गया होगा स्पीकर की लाउडनेस कितनी तगड़ी है, क्लैरिटी भी बहुत अच्छी है, ट्रेबल बहुत अच्छा है, एक माइनर सा बेस भी आपको मिलेगा। दो दो वॉट के दो स्पीकर हैं और डाउन फायरिंग स्पीकर हैं, काफी अच्छी साउंड क्वालिटी आती है अगर आप टेबल वगैरह पर रख के यूज करते हो। मतलब ओवरऑल स्पीकर के मामले में डिसअपॉइंट नहीं किया, जैसे दूसरे लैपटॉप कर देते हैं कभी कभी, इसने नहीं किया। और साउंड सिस्टम में नाइमिक का सपोर्ट मिलता है उसकी ऐप भी है इसके अंदर, music, movie, communication, different different modes हैं। और यहाँ पे आपको स्पीकर और माइक्रोफोन के काफी ज्यादा फीचर्स मिल जाते हैं, जिसको चेंज करके आप अपना यूजर एक्सपीरियंस एनहांस कर सकते हो। और जब सॉफ्टवेयर की बात चल रही है तो Lenovo Vantage software भी आप देख लो, यहाँ पे आपकी मॉनिटरिंग हो जाएगी और यहाँ पे थोड़े बहुत आपको सिस्टम टूल्स मिल जाएंगे, आप पॉज करके देख सकते हो। और यहाँ पे आपको थर्मल मोड मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट, इसमें परफॉर्मेंस, बैलेंस और क्वाइट मोड है। हम जितने भी गेमिंग और बेंचमार्क करेंगे वो परफॉर्मेंस मोड पे करेंगे। नेटवर्क बूस्ट का ऑप्शन मिल जाता है आपको, और यहाँ पे ऑटो क्लोज फीचर मिल जाता है कुछ ऐप्स वगैरह के लिए। और ये इसका की हाईलाइट है हाइब्रिड मोड। अब legion ट्वेंटी ट्वेंटी बिकने का सबसे बड़ा रीजन यही था, और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी इन्होंने फीचर दिया है। हाइब्रिड मोड क्या है, आपका मक्स स्विच है जिससे आप ऑप्टिमस डिसेबल कर सकते हो। अब आप कहोगे इतनी बड़ी बड़ी भाषा बोल दी, थोड़ा आराम से समझा। आराम से यही है, ऑप्टिमस का सीन क्या है कि आपका जो डिस्प्ले का आउटपुट होता है आई जी पी यू पे होता है, और ग्राफिक्स कार्ड आपका जो हैवी टास्क वगैरह के लिए उसके लिए यूज होता है, जिससे अगर आप लैपटॉप चार्जिंग पे नहीं भी यूज कर रहे हो तब भी आपका बैटरी कंजम्पशन कम रहे। बट हाइब्रिड मोड का मतलब क्या है, ऑप्टिमस डिसेबल हो जाएगा, आप डायरेक्टली अपने डिस्प्ले का आउटपुट अपने ग्राफिक्स कार्ड से ले सकते हो, जिससे आपको गेमिंग में बूस्ट मिलेगा कुछ पांच सात एफ पी एस का। आप अपने सामने रिजल्ट देख भी सकते हो वैलहला का। लेफ्ट वाला आई जी पी यू से कनेक्टेड डिस्प्ले पे चल रहा है और राइट वाला आपका एक्सटर्नल जी पी यू से कनेक्टेड वाली डिस्प्ले पे चल रहा है, और पांच सात दस एफ पी एस का फर्क आ ही रहा है। तो ये बेसिकली गेमर्स के लिए होता है। अगर आप गेमिंग कर रहे हो तो आप हाइब्रिड मोड ऑफ रखो, और अगर आप गेमिंग नहीं कर रहे हो, बेसिक टास्क कर रहे हो, बैटरी पे यूज करना है तो हाइब्रिड मोड ऑन रखो, जिससे आपका आई जी पी यू यूज हो और आपका बैटरी कंजम्पशन ज्यादा ना हो, वरना बैटरी बहुत जल्दी डाउन हो जाती है। नीचे आपको ओवरड्राइव का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आपका स्क्रीन रिस्पॉन्स टाइम चेंज हो जाता है। ये भी मतलब एफ पी एस गेम्स में बहुत काम आता है, ज्यादा डिटेल है गूगल कर लेना। टच पैड लॉक मिल जाएगा, रैपिड चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है। रैपिड चार्जिंग में क्या है कि आधे घंटे के अंदर सिक्सटी परसेंट तक बैटरी चार्ज कर लेता है, तो फास्ट चार्जिंग मिल रही है आपको बेसिकली।
और यहाँ नीचे वाईफाई सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपका आर जी बी वाला वेरिएंट होगा तो ये क्विक सेटिंग के नीचे आर जी बी की सेटिंग भी होंगी, जो मेरे लैपटॉप में नहीं है। बाकी और बहुत सारे फीचर्स हैं, वो समझाने लगूंगा, पूरी वीडियो इसी में निकल जाएगी। और हाँ, मक स्विच की बात हुई थी तो डिस्प्ले आउटपुट आपको बताता हूँ। जो इसकी इंटरनल डिस्प्ले है वो हाइब्रिड मोड के थ्रू आप चेंज कर सकते हो, आई जी पी यू से भी और एक्सटर्नल जी पी यू से भी। एच डी एम आई से भी आउटपुट मिलेगा डिस्प्ले का, दोनों टाइप सी से भी आउटपुट मिलेगा डिस्प्ले का, और इन सब का आउटपुट आपका nvidia कार्ड से ही है, आई जी पी यू से नहीं है। तो ये एक बहुत ही प्रीमियम फीचर है जो आपको लीजन में मिलता है, जो दूसरे लैपटॉप्स में नहीं मिलता। दूसरे लैपटॉप्स में एच डी एम आई से यूजुअली आई जी पी यू से होता है या टाइप सी वाले से ई जी पी यू, या सिर्फ एच डी एम आई से आउटपुट होता है, टाइप सी से होता ही नहीं है। इसके अंदर सबसे आपको प्रीमियम ई जी पी यू का आउटपुट मिलेगा और डिस्प्ले का आप चेंज भी कर सकते हो, जो हाइब्रिड मोड बताया। अब कंफ्यूज हो रहे हो तो भाई कमेंट सेक्शन में एक दूसरे से पूछ लेना, मैं थक गया हूं बोलता बोलता। और जब आप इतने पैसे इन्वेस्ट करते हो तो अपग्रेड ऑप्शंस में भी कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी। दो एस एस डी स्लॉट्स मिलते हैं जो मैक्सिमम फोर टी बी तक एक्सपैंड कर सकते हो। दो दो T B S S D पर स्लॉट आप इसके अंदर लगा सकते हो। और दो रैम स्लॉट मिलेंगे जो ऑक्यूपाइड मिलेंगे, सिक्सटीन जी बी रैम है क्योंकि, और थर्टी टू तक आप एक्सपैंड कर सकते हो सिक्सटीन सिक्सटीन की दो स्टिक लगा के। और एच डी डी स्लॉट नहीं है क्योंकि एटी what our की बैटरी है, बड़ी बैटरी है। अब बैटरी की बात हो गई तो बैटरी बैकअप भी बताता हूँ। मेरे को इसके अंदर चार घंटे का बैटरी बैकअप मिला। आपको कंडीशंस बता देता हूँ। बेसिक यूसेज मैंने इसके अंदर किया था, यूट्यूब वगैरह, internet surfing, fifty percent screen brightness रखी थी, कीबोर्ड की लाइट्स ऑफ रखी थी, सिक्सटी हर्ट्ज पे कर दिया था मैंने पैनल को, और टेन एटी पी पे मैं यूज कर रहा था। और जो हाइब्रिड मोड था वो ऑन था, यानी कि डिस्प्ले जो थी हमारी आई जी पी यू से कनेक्टेड थी। तो इसके अंदर मेरे को फोर आवर्स का बैटरी बैकअप मिला, मतलब बेसिक यूसेज पे, मतलब हर चीज को मैं बेसिक पे ले आया था। टू के पे यूज करता तो ऑब्वियसली घट जाता, और जब आप बैटरी पे यूज करोगे तो ऑब्वियस सी बात है थोड़ा बहुत ही काम करने वाले हो, गेमिंग वेमिंग तो वैसे भी नहीं होती बैटरी पे, तो इतना बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा मैक्सिमम। बाकी फ्लक्चुएट करेगा आपकी यूसेज के हिसाब से। अब इतनी महंगी बातचीत वाला लैपटॉप है तो परफॉर्मेंस कैसी देगा और क्या क्या आप इस पे कर सकते हो वो जरूर जानना होगा तुम्हें। पहले स्कोर्स बताता हूँ। Cinebench are twenty three test में हमारे को मल्टी कोर स्कोर मिला one two seven five two points और single core score one three seven three. Geekbench five में multi core seven two three seven, single core fourteen hundred. Three D Mark times five में total score ten thousand five forty nine, जिसमें C P U score eight eight three nine और G P U score ten thousand nine twenty three. अब जैसे कि R T X thirty seventy है तो जी पी यू स्कोर तगड़ा, मतलब three D Mark times five का स्कोर बहुत बढ़िया, बट अगर आप थर्टी सिक्सटी से कंपेयर करोगे तो ज्यादा नहीं है इतना, बहुत मिनिमल सा डिफरेंस है क्योंकि सी पी यू बिल्कुल सेम है। अब बात आती है आप इसमें कर क्या कह सकते हो। क्रिएटर के हिसाब से बताता हूँ, वीडियो एडिटिंग हो, फोटो एडिटिंग हो, किसी भी लेवल की करनी हो, आंख बंद करके कर लो। Ten eighty P, two K, four K जबरदस्त। थ्री डी मॉडलिंग करनी है, एट कोर का प्रोसेसर है, आठ जी बी का जी पी यू है इस वेरिएंट में, और थ्री डी मॉडलिंग में छह जी बी वाला भी इनफ होता है। आराम से ग्राफिक्स डिजाइनिंग वाले सारे काम हो जाएंगे किसी भी लेवल के, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और जब मैं इतनी भारी भारी चीजें बताता हूँ ना, फिर भी मुझे कमेंट सेक्शन में सुनने को मिलता है कि प्रोग्रामर्स के लिए लेना ठीक है, चार कोर में भी हो जाती है, तो तुम्हें तो पूछने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए। बाकी इतने सॉफ्टवेयर के बारे में जानता हूँ जो चला पाएगा, बाकी और कोई स्पेसिफिक डिमांड हो आपके किसी सॉफ्टवेयर या किसी फील्ड को लेके तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं कहीं से डिस्कस करके मैं बता दूंगा, क्योंकि इन सब की मुझे नॉलेज है, बाकी चीज की नहीं है तो मैं कुछ बोलता ही नहीं हूँ। जैसे म्यूजिक प्रोडक्शन वाले लोग पूछ रहे थे, कोई नॉलेज नहीं है वैसे, मुझे इतना पता है जैसे इसकी स्पेसिफिकेशन है ना तो चल ही जाएंगे सारे सॉफ्टवेयर जब, क्योंकि वीडियो एडिटिंग के तगड़े चल जाएंगे तो ऑडियो के इतने ज्यादा हैवी नहीं होते जहां तक मुझे पता है। बाकी अगर गलत हूं तो गालियां मत देना। और हाँ, मैंने स्ट्रीमिंग टेस्ट भी ऐड कर लिया है अपनी लिस्ट में। तो पहले एम एस आई वाले में करा था, इसके अंदर भी हमने स्ट्रीमिंग टेस्ट किया है। यहाँ पे हम ओ बी एस स्टूडियो यूज कर रहे हैं स्ट्रीमिंग करने के लिए, और आप यहाँ स्ट्रीमिंग सेटिंग देख सकते हो। बेस कैनवस जो हमने रखा है वो टू के रखा है, यानी कि गेम हम टू के पे खेलने वाले हैं। और जो आउटपुट रेजोल्यूशन है वो टेन एट्टी पी है, यानी कि जो हमारी स्ट्रीम होने वाली है वो टेन एट्टी पी पे होने वाली है। और ये हमारी स्ट्रीमिंग सेटिंग्स, जो भी मैंने ओ बी एस स्टूडियो के अंदर स्ट्रीमिंग सेटिंग रखी है, बिटरेट वगैरह और क्वालिटी जो भी रखी है वो आप एक बार नजर मार लो। और यहाँ पे हम टेस्ट कर रहे हैं G T A five ultra setting पे टेस्ट कर रहे हैं, और नाइंटी से हंड्रेड एफ पी एस हमारे को मिल रहा है। और विंडो कैप्चर में यूज कर रहा हूँ, डिस्प्ले कैप्चर नहीं यूज कर रहा। डिस्प्ले कैप्चर पे सबसे ज्यादा एफ पी एस ड्रॉप होता है, इसलिए सबको मैं कहूंगा कि गेमिंग के लिए विंडो कैप्चर ही यूज करो। तो इसमें हमारे को ninety to hundred F P S मिल रहे हैं। और लेफ्ट साइड में फोन देख सकते हो, उस पर मेरी स्ट्रीम चल रही है। और आप यहाँ पे साइड बाय साइड कंपैरिजन भी देख सकते हो कि जी टी ए फाइव में हमारे को दस से पंद्रह एफ पी एस का डिफरेंस मिल रहा है, कभी कभी तो वो भी नहीं मिल रहा है। तो लैपटॉप इतना पावरफुल है, अगर आप सिंगल लैपटॉप स्ट्रीमिंग भी करते हो इसके ऊपर, फिर चाहे आप थर्टी सिक्सटी वाला बाय करो या थर्टी सेवेंटी वाला, इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रीमिंग में प्रायोरिटी पे पहले सी पी यू यूज होता है, उसके बाद जी पी यू की बारी आती है। और यहाँ पे आप ओवरऑल देख लो, आप स्मूथ स्ट्रीमिंग कर सकते हो उसमें जी टी ए फाइव की। फिर मैंने सोचा लगे हाथ वैलोरेंट भी टेस्ट कर ही लूं, और वैलोरेंट के एफ पी एस आप अपने सामने देख सकते हो, कोई खास डिफरेंस नहीं है। इवन ऑन स्ट्रीम वाले एफ पी एस ज्यादा जा रहे हैं। और ये जो दोनों गेम्स मैंने आपको दिखाए, दोनों को मैं टू के पे टेस्ट कर रहा हूँ, टेन एट्टी पी पे नहीं, टेन एट्टी पी में देख लो वैलोरेंट और जी टी ए के ये एफ पी एस हैं। बाकी और ज्यादा गेम टेस्ट करके सिर्फ टाइम वेस्ट ही होगा, आप इन्हीं से अंदाजा लगा लो कि पांच सात दस या पंद्रह एफ पी एस का ड्रॉप मिलेगा, वरना किसी किसी गेम में वो भी नहीं मिलेगा। तो आप आराम से सिंगल पी सी वाली स्ट्रीमिंग legion five pro से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये तो लैपटॉप के ऊपर ऊपर की पूरी बातचीत होगी। अब मेन बात आती है gaming laptop है, gaming test. तो अब चलते हैं gaming test पे, उसके बाद बात करेंगे कंक्लूजन की। तो सबसे पहले हम टेस्ट कर रहे हैं वैलोरेंट हाई सेटिंग्स पे, और आप साफ सामने देख सकते हो टेन एट्टी पी और टू के दोनों पे टेस्ट किया है मैंने सारे गेम। तो भाई सच में बहुत मेहनत लगी है, और आपने सामने देख सकते हो ज्यादा कोई एफ पी एस का ऐसा खास डिफरेंस नहीं आ रहा था वैलोरेंट के अंदर, और सी पी यू टेम्परेचर्स भी कोई खास ज्यादा नहीं जा रहे थे, क्योंकि सी पी यू और जी पी यू बहुत ही कम से कम कंज्यूम करता है वैलोरेंट। और परफॉर्मेंस तो भाई एक नंबर, मतलब चुम्बे वाली performance. Two K one sixty five hertz पे खेल के तो अलग ही फील आ गई थी। टू के वाली गेमिंग जिसने कर ली वो टेन एट्टी पी दोबारा नहीं कर सकता। तो उसके बाद हमने टेस्ट किया वॉरजोन, और वॉरजोन हम हाई सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे हैं। और जिन भी गेम्स में डी एल एस एस का सपोर्ट है ना, मैंने सब में डी एल एस एस को ऑन ही रखा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो टेन एट्टी और टू के में ज्यादा कुछ ऐसा फर्क नहीं है, कभी टू के में एफ पी एस ज्यादा आ रहे हैं, कभी टेन एट्टी में ज्यादा आ रहे हैं। और यहाँ पे जा रहा है भाई सी पी यू टेम्परेचर ज्यादा, क्योंकि एक तो ryzen seven है और हमारा जो जी पी यू है वो भी काफी ज्यादा पावर ड्रॉ कर रहा है। आप देख सकते हो हंड्रेड what से ऊपर हमारा जी पी यू पावर ड्रॉ कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर लैपटॉप के ज्यादा जाएंगे। और जितने भी गेम्स टेस्ट हो रहे हैं परफॉर्मेंस मोड पे टेस्ट हो रहे हैं, फैन फुल स्पीड पे है और सत्ताईस डिग्रीज रूम टेम्परेचर है, तो उसके हिसाब से भाई परफॉर्मेंस मैं तो कहूंगा बिल्कुल सही है। टेम्परेचर जितने जाएंगे और कंट्रोल कितना बढ़िया तरीके से कर रहा है लैपटॉप, आप वो देख लो। Overall performance was really good. अगर आप थर्टी सिक्सटी वाला लोगे तो वॉरजोन में लगभग ऐसी ही परफॉर्मेंस आपको मिलेगी।
उसके बाद आप जी टी ए फाइव की सेटिंग्स देख सकते हो, मैं एक ही स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। वेरी हाई और अल्ट्रा मैंने कर दिया था और टेन एट्टी पी और टू के दोनों पे मैंने गेम टेस्ट करी है। और जी टी ए फाइव में around ten to fifteen F P S का फर्क आ रहा है एवरेज, कभी कभी तो वो भी खत्म हो जाता है। भाई सच में इतनी तगड़ी परफॉर्मेंस अल्ट्रा सेटिंग्स पे, और मैं बता नहीं सकता जो टू के में मेरा एक्सपीरियंस रहा है ना गेमिंग का, बहुत ही जबरदस्त। और इतना स्मूथ गेम प्ले, और टेम्परेचर्स भी आप दोनों साइड देख सकते हो, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है दोनों में चार पांच डिग्री का। वो इसी वजह से है कि ज्यादा पावर ड्रॉ जहां पे होगी वहां पे ऑब्वियस सी बात है ज्यादा टेम्परेचर जाएंगे, बट लैपटॉप टेम्परेचर बहुत ही सही तरीके से कंट्रोल कर रहा है। और गेमिंग परफॉर्मेंस तो भाई कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। फिर हमने टेस्ट किया Far Cry five ultra preset पे हमने इसको टेस्ट किया था टेन एट्टी पी और टू के दोनों पे, और बार बार कुछ बोलने की जरूरत है नहीं, जैसी परफॉर्मेंस है आप अपने सामने देख सकते हो, टू के में भी टेन एट्टी पी में भी। उसके बाद नंबर आता है असासिन्स क्रीड वैल्हला का। अल्ट्रा हाई प्रीसेट पे हमने इसको टेस्ट किया है। ऑब्वियस सी बात है भाई, आठ जीबी का जीपीयू अल्ट्रा हाई पे टेस्ट करेंगे। और सहज भाई ने अपने चैनल पे थर्टी सिक्सटी का रिव्यू किया हुआ है, उस पर भी आप देख लेना, पता लग जाएगा थर्टी सिक्सटी और थर्टी सेवेंटी में इतना खास कोई फर्क है नहीं जितना एक बना हुआ है हुआ। जिस गेम में ज्यादा वी रैम की रिक्वायरमेंट होगी ना उसके अंदर तो थर्टी सेवेंटी अच्छा परफॉर्म करेगा। वैसे जितने गेम्स अभी तक लॉन्च हुए हैं, मैं कह रहा हूँ छह जीबी का ग्राफिक कार्ड इनफ है, ज्यादा पैसे खर्चने की जरूरत है नहीं। परफॉर्मेंस आप अपने सामने देख सकते हो, टेम्परेचर आप अपने सामने देख सकते हो। अब इतने रिव्यूज देख ले, लैपटॉप के स्टैट्स समझाने पड़ेंगे क्या, अब बस देख लो जो भी है। उसके बाद हमने टेस्ट किया Red Dead Redemption two. Settings आप अपने सामने देख सकते हो, बैलेंस्ड प्रीसेट का जो हाई वाला सेक्शन होता है वो सिलेक्ट किया है और ऑलमोस्ट सब चीजें अल्ट्रा और हाई हो जाती हैं इसके अंदर। और भाई आर डी आर को eighty to ninety F P S almost ultra setting पे मैंने पहली बार खेला है। देखो आप इसके अंदर बिल्कुल मैक्सड आउट सेटिंग्स भी कर सकते हो, बट उससे ग्राफिकल इंप्रूवमेंट इतनी कम दिखाई देती है, मतलब गौर से अगर आप बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेके जूम करके देखोगे तो फर्क पता लगता है, वरना जो प्रीसेट मैंने यूज किया है ये बिल्कुल अल्ट्रा सेटिंग ही फील कराता है। और मैं यही यूज करता हूं ताकि बेस्ट एफ पी एस आउटपुट हम ले सकें विद बेस्ट ग्राफिकल सेटिंग्स। और यहाँ पे एफ पी एस देख लो, हंड्रेड प्लस एफ पी एस पे चल रहा है टेन एट्टी पी में और नाइंटी अप्रॉक्स एफ पी एस में चल रहा है हमारा टू के में। टू के में खेल के फायदा है, टेम्परेचर देख के कोई टेंशन मत लेना, जिन्होंने खरीद लिया है या फिर खरीदने वाले हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका कूलिंग सिस्टम बहुत बढ़िया है। अब इतना तगड़ा ग्राफिक कार्ड वाला लैपटॉप अगर उसमें साइबर पंक टेस्ट ना करें तो क्या फायदा। हमें पता है ना ऑप्टिमाइज गेम है, बट असली ग्राफिक कार्ड को चूसने वाली गेम यही है। तो अभी जो आप गेम प्ले देख रहे हो ये अल्ट्रा सेटिंग्स पे टेस्ट हो रहा है और डी एल एस एस को ऑटो मोड पे रखा है, आर टी एक्स ऑफ है, अभी रे ट्रेसिंग ऑन नहीं की है। और भाई साहब पहली बार, मतलब लाइफ में पहली बार मैंने नाइंटी एफ पी एस पे मैंने साइबर पंक खेल लिया। इतना ही प्यारा एक्सपीरियंस, इतना ही जबरदस्त एक्सपीरियंस, ग्राफिक्स इतने प्यारे लग रहे हैं और स्मूथ गेम प्ले बिल्कुल। बाकी टू के में जैसे मैंने आपको बताया पंद्रह से बीस एफ पी एस का फर्क आता है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टू के में आप आराम से खेलो। उसके बाद हमने सेम अल्ट्रा सेटिंग्स पे ही आर टी एक्स ऑन कर दिया है टेन एट्टी पी और टू के दोनों पे, और उसके बावजूद भी आप देख सकते हो सिक्सटी एफ पी एस होल्ड कर रहा है अल्ट्रा सेटिंग्स पे, रे ट्रेसिंग ऑन पे टेन एट्टी पी पे, और around forty five to fifty fifty five F P S hold कर रहा है टू के में। परफॉर्मेंस देख रहे हो मतलब लैपटॉप की। और अगर थर्टी सिक्सटी से कंपेयर करेंगे तो आपको दस से पंद्रह एफ पी एस का ड्रॉप मिलेगा यहाँ पे। तो अगर आपको थर्टी सिक्सटी वाली परफॉर्मेंस देखनी है तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, सहज भाई का चैनल देख लो, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर जेरेड टेक वाली वीडियो देख लेना, सबके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो गाइस कैसा लगा आपको लैपटॉप, मतलब आया ना मजा देख के रिव्यू? तो कंक्लूजन के नाम पे एक ही चीज बोलूंगा, सबसे पहले अगर लेना है तो कोई सवाल मत पूछना, ले लो। इस टाइम पे इस रेट में इतना अच्छा लैपटॉप मिल नहीं सकता। मैं थर्टी सिक्सटी वाले के हिसाब से बता रहा हूँ क्योंकि वही अवेलेबल है अभी इंडिया में, और वही वैल्यू फॉर मनी भी है मेरे हिसाब से, जितना मैं रिसर्च कर पाया हूँ। बाकी तुम्हारा पॉकेट साइज अलाउ करता है तो तुम थर्टी सेवेंटी के लिए चले जाओ, मेरी तरफ से कोई मना ही नहीं है। थर्टी सिक्सटी में भी सारे काम हो जाएंगे। वैसे तो gaming test में बता ही दिया, बात रही टेम्परेचर की, फिर से बता देता हूँ, फुल आउटपुट पे चल रहे हैं इसके सी पी यू और जी पी यू, टेम्परेचर ज्यादा जाएंगे, कूलिंग सिस्टम अच्छा है, एकदम ठंडे हो जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से ले सकते हो, सवाल उठाने की जरूरत ही नहीं है, मैं कह रहा हूं पर्सनली। तो बस और क्या ही बोलूं, मतलब और कुछ है नहीं बोलने के लिए, कोई कमी मेरे को तो लगी नहीं। डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, बैटरी बैकअप अपनी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से इतना पावरफुल लैपटॉप होने के हिसाब से भी अच्छा दे रहा है, कोई कमी मुझे नहीं लगी। एक एस डी कार्ड स्लॉट की लगी कमी बस, हाँ वही है जो है, वरना इस रेंज में full packed high performance slash gaming performance laptop लेना है तो लीजन के लिए जाओ, और कोई ऑप्शन मत देखना अभी के लिए। कुछ होगा रिव्यू लाएंगे या वैसे ही लाइव स्ट्रीम वगैरह करते रहते हैं दूसरे चैनल पे भी, इस चैनल पे भी, दूसरा सब्सक्राइब कर लो, वहां पे रेगुलर मिलता हूं। अभी नहीं हो पा रहा पर मिलूंगा बहुत जल्द। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। हमारे चैनल से स्टे ट्यून्ड रहो। माफी चाहूंगा gaming laptop थोड़े स्लो हो जाते हैं क्योंकि दूसरी चीजों की वीडियो लानी होती है, आगे से कोशिश करेंगे थोड़ी जल्दी जल्दी लाने की, समझ गए। तो लाइक मार दो इसी बात पे, वीडियो को सब्सक्राइब कर दो, और किसी को लीजन लेना है तुम्हारे दोस्त यार भाई बंधु को शेयर कर दी जाए वीडियो। Bye bye.